हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे chotanagpur law college Ranchi Jharkhand की। chotanagpur law college में LLB के लिए एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करें, how to apply application form in LLB। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि कुछ भी नहीं करना है, आपको क्रोम पे जाके या फिर कहीं पे किसी भी गूगल साइट पे जाके आपको सर्च करना है। आप सर्च करके आप chotanagpur law college ranchi में आ सकते हैं। ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इस पर आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे देखने को, सबसे पहले ऊपर में यहाँ पे आपको इस तरह से लोगो मिलेगा, यहाँ कॉलेज का नाम है और इस तरह से होम पेज आपको शो करेगा। यहाँ पे बहुत सारे लाइनिंग होंगे, होम है, अबाउट है, बाकी सारा कुछ है, कोर्सेज क्या क्या कोर्सेज है, कोर्सेज पे भी मैं वीडियो बनाऊंगी। नेक्स्ट वीडियो आपकी कोर्सेज की रहेगी कि कौन कौन से कोर्स जो होते हैं लॉ कॉलेज में ऑफर किए जाते हैं। देखिए यहाँ तक है, ये सारा कुछ है। आपको करना क्या है, कुछ भी नहीं करना है। आप जब कॉलेज के होम पे आओ, आपको अगर इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक चाहिए तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, आपको वो भी प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पे देखिए आ गए हम लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर LLB 2022 से 23 सेशन के लिए। Online application for LLB part 1 session 2022 से 23। Click on apply now button to fill up the application form. अब हम लोग देखेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्म में क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, क्या-क्या डिमांड किए जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करना है हम लोगों को कि अप्लाई now पे आपको क्लिक कर देना है। अप्लाई now पे क्लिक करते के साथ आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ये देखिए, ये कॉलेज का लोगो है, कॉलेज नेम है, ये नेक एकेडमिक इंस्टीट्यूट, ये एड्रेस आपका दिया गया है। Entrance test application form session 2022 से 23 का एंट्रेंस टेस्ट जो है एप्लीकेशन फॉर्म है। आपको इसको फिल करना है फ्रेंड्स। फिल करने के लिए देखिए क्या कुछ मांगा गया है, कोर्स अप्लाइड फॉर, आप किस कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो आप सबसे पहले यहाँ पे इसको देखोगे LLB और LLM, यहाँ पे दो कोर्स है, आपको LLB के लिए अप्लाई करना है तो आप LLB को टच करोगे। वहीं फिर है सेमेस्टर, कौन से semester, first second, second semester हो या फर्स्ट सेमेस्टर, तो एडमिशन है तो फर्स्ट सेमेस्टर डाल लेंगे। यहाँ पर स्टूडेंट फ़ोटो मांगा गया है, फुल साइज है, should be hundred K B, hundred K B का कम से कम होना चाहिए। आप इस पर क्लिक करोगे तो आपसे फ़ोटो की डिमांड करेगी, आपको उसको फिल आउट कर देना है। नेक्स्ट आपका है full name of the applicant, अपना पूरा नाम लिखिएगा यहाँ पे जो सर्टिफिकेट में है, आधार कार्ड में है। फादर्स फुल नेम, अपने पापा का नाम जो आज तक आपने सर्टिफिकेट में डाला है। फादर्स ऑक्यूपेशन, आपके फादर क्या करते हैं।
जैसा आपने सर्टिफिकेट में फिल किया है आज तक उसी तरह से इसको भर दोगे। मदर्स नेम, मदर्स ऑक्यूपेशन, अगर कुछ नहीं करती है तो हाउसवाइफ, और कुछ करती हैं तो आप उसको मेंशन कर सकते हैं। परमानेंट एड्रेस यहाँ पे मांग रहा है, क्या आपका परमानेंट एड्रेस है। लोकल एड्रेस मतलब आप जहाँ रहते हैं अभी वहाँ का डालना है। साथ ही यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर है, ईमेल है, डेट ऑफ बर्थ आप इसमें डाल सकते हैं। और डेट ऑफ बर्थ डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी स्टार किया गया है क्योंकि इसको आप नहीं छोड़ सकते। नेशनलिटी, मटेरियल स्टेटस, अगर आप शादीशुदा है तो मैरिड और शादीशुदा नहीं है तो अनमैरिड। नेशनलिटी डालिए यहाँ पे, इंडियन है। Material status, marital status, marital status में मैरिड और अनमैरिड का ऑप्शन दिया गया है। साथ ही I propose while at college I will resides with पर पेरेंट्स और natural guardian with local guardian, ये आपको सेलेक्ट करना है। आपको इसमें से कुछ भी एक जो है सही सेलेक्ट कीजिएगा। Natural guardian name, natural guardian occupation और नेचुरल गार्जियन एड्रेस, जो गार्जियन आपके होंगे। लोकल गार्जियन, अब आपको उसमें नेचुरल गार्जियन, लोकल गार्जियन का भी यहाँ पे सारा कुछ डिटेल मांगा गया है। Whether the applicant belong to scheduled tribe, scheduled caste, backward class, applicable only for resident of Jharkhand. जो झारखंड के रेसिडेंट हैं उनको का, कास्ट सर्टिफिकेट मांगा गया है और ये इनकम वगैरह ये सारा चीज़ आपसे मांगा गया है। ये सिर्फ उन्हीं पे एप्लीकेबल है कि जो झारखंड के अस्थायी निवासी हैं। फॉलोइंग डिटेल्स दिया गया है यहाँ पे। सेशन है, बोर्ड यूनिवर्सिटी, मार्क्स ऑब्टेन, अब आपको जो आपने पढ़ाई किया है उसके रिलेटेड आपको डालना होगा यहाँ पे। Year of passing matriculation, matric में आप कब पास किए हैं, कौन से ईयर में है, 2010, 2012 या फिर 2015, जो भी आपका डाल सकते हैं। डिवीज़न क्या आया है मैट्रिक में, कौन सा रैंक लाया है। नेक्स्ट आप सेशन पे देखिएगा कि सेशन में आप क्या है, इंटरमीडिएट का डालना है या इंटरमीडिएट की बोर्ड यूनिवर्सिटी डालना है, किस बोर्ड से आपने किया है। मार्क्स ऑब्टेन जो है इंटरमीडिएट में वो आप इसको डिटेल में डालोगे। ईयर ऑफ पासिंग इंटरमीडिएट, कौन से ईयर में आपने पास आउट किया है, डिवीज़न और रैंक डालना है। वहीं पर सेशन नेक्स्ट आपका ग्रेजुएशन की डिटेल मांगी गई है। ग्रेजुएशन के लिए आपका यहाँ पे ग्रेजुएशन का नाम डालना है, बोर्ड यूनिवर्सिटी, कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, year of passing, division, rank, सारा डिटेल आपको फिल आउट कर देना है। नेक्स्ट आपका LLB, LLM जो है session, board of university, marks obtain, ये सब आपको फिल करना है। आप जिसको सेलेक्ट कीजिएगा उस हिसाब से आपकी डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी। जो भी आप LLB या LLM जो भी आपने सेलेक्ट किया है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे मांगा जाएगा।
ये तो मैं आपको एज ए डेमो बता रही हूँ। नेक्स्ट आप देखिए स्क्रॉल करते जाइएगा, ये सारा डिटेल आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद यहाँ पे नोट में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दी गई है कि please also submit the no objection NOC जो है, NOC form your employer at the time of admission. Signature मांगा गया है यहाँ पे, ये देखिए सिग्नेचर है, सिग्नेचर को आप यहाँ पे स्कैन करके डाल दीजिएगा। वहीं पर अंडरटेकिंग जो है, अंडरटेकिंग में क्या है कि I am aware of university regulation, ये आपको क्लेरिफिकेशन देना है अंडरटेकिंग में, इसको एक्सेप्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए I agree to the privacy policy, पढ़ के पहले आप इसको रीड आउट कर लीजिएगा, रीड करने के बाद इसको पूरी तरह से अच्छे से समझ लीजिएगा, फिर I agree to privacy policy and term and condition, इसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये कंपलसरी होता है, ये आपको टच करना ही होगा। उसके बाद यहाँ पे आया आपका फाइनल सबमिशन, सबमिट कर दीजिएगा। जब आप सबमिट कर दोगे तो ये आपका सबमिट हो जाएगा, फिर नेक्स्ट आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक करना ना भूलें। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।